अस्सलाम Smart Practicals में आज हम फ़िज़िक्स का एक्सपेरिमेंट नंबर 1.1 परफॉर्म करेंगे। फ़िज़िक्स के एक्सपेरिमेंट नंबर 1.1 में हमने एक सॉलिड सिलेंडर का क्रॉस सेक्शनल एरिया मालूम करना है और एरिया मालूम करने के लिए हम सबसे पहले सॉलिड सिलेंडर का डायमीटर मालूम करेंगे Vernier caliper की मदद से। इस एक्सपेरिमेंट के लिए हमें जो अपरेटस चाहिए उनमें शामिल हैं सॉलिड सिलेंडर और Vernier caliper. अब हम Vernier caliper के डिफरेंट पार्ट्स को डिस्कस करते हैं। हमारे पास ये जो दो जॉज हैं इनको हम आउटर जॉज कहते हैं, इनसे हम आउटर डायमीटर मालूम करते हैं। इसके अलावा Vernier caliper में ये इनर जॉज हैं, इनसे हम इनर डायमीटर मालूम करते हैं। इसके अलावा Vernier caliper में दो स्केल्स मौजूद हैं। ये हमारे पास मेन स्केल है, जबकि ये दूसरा स्केल Vernier स्केल कहलाता है। Vernier स्केल जो है ये मूवेबल स्केल है, इसको हम इस स्क्रू की मदद से मूव करवा सकते हैं, जबकि मेन स्केल फिक्स्ड है। सो Vernier स्केल मूवेबल है और इसको हम स्क्रू की मदद से आगे और पीछे मूव करवा सकते हैं। और इसके साथ जो है हमारा ये एक जो अटैच है Vernier स्केल के साथ। इसके अलावा ये हमारा दूसरा स्क्रू है और इसके अलावा Vernier caliper में ये जो हिस्सा है इससे हम डेप्थ या गहराई मालूम करते हैं। इसको हम डेप्थ या गहराई मालूम करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। ज़ीरो एरर मालूम करने के लिए स्क्रू को मूव करवा के दोनों जॉज यानी मूवेबल जॉ और फिक्स जॉ को आपस में मिलाना है। अगर दोनों की पहली डिवीज़न आपस में कोइंसाइड कर रही है, यानी कि मेन स्केल और Vernier स्केल की जो फर्स्ट डिवीज़न है वो बिल्कुल आमने सामने होगी, तो फिर इस Vernier caliper का ज़ीरो एरर नहीं होगा। तो ये हमारे पास जो Vernier caliper है इसका ज़ीरो एरर नहीं है, क्योंकि मेन स्केल और Vernier स्केल की दोनों आ, की जो फर्स्ट डिवीज़न है वो आमने सामने है। Vernier caliper में जब दोनों जॉज को आपस में मिलाया है तो मेन स्केल की पहली डिवीज़न Vernier स्केल की पहली डिवीज़न से कोइंसाइड नहीं करी, मतलब आमने सामने नहीं है, और मेन स्केल की पहली डिवीज़न Vernier स्केल की पहली डिवीज़न से पहले आ रही है। तो आप देखिए मेन स्केल का जो ज़ीरो है यानी कि जो फर्स्ट डिवीज़न है वो Vernier स्केल की पहली डिवीज़न से पहले आ रही है, इसलिए इसका ज़ीरो एरर है और इसका zero error positive zero error है।
इस तीसरे Vernier caliper को अगर देखें तो इसमें दोनों जॉज़ को मिलाने पर मेन स्केल और Vernier स्केल की पहली डिवीज़न कोइंसाइड नहीं कर रही, यानी आमने सामने नहीं है, इसलिए इसका ज़ीरो एरर मौजूद है और इसमें नेगेटिव ज़ीरो एरर है क्योंकि मेन स्केल की पहली डिवीज़न Vernier स्केल की पहली डिवीज़न के बाद आ रही है। इस Vernier caliper को एक्सपेरिमेंट में हम इस्तेमाल करेंगे और हम इसमें अब ज़ीरो एरर, नेगेटिव ज़ीरो एरर की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे। और वो कैसे करेंगे कि हम देखेंगे कि मेन स्केल और Vernier स्केल की कौन सी डिवीज़न आमने सामने है। तो आप देखिए फिफ्थ डिवीज़न जो है वो कोइंसाइड कर रही है दोनों जॉज़ को मिलाने पर। Vernier स्केल की फिफ्थ डिवीज़न मेन स्केल की डिवीज़न से कोइंसाइड कर रही है। मैंने वो Vernier caliper लिया जिसमें ज़ीरो एरर मौजूद है और नेगेटिव ज़ीरो एरर मौजूद है, और जिसकी हमने वैल्यू फाइंड आउट की है फिफ्थ। हमारे पास डिवीज़न आई है जो कि मेन स्केल और Vernier स्केल की कोइंसाइड कर रही है दोनों जॉज़ को मिलाने पर। तो अब हम इस Vernier caliper को इस्तेमाल करेंगे। हमने क्या करना है, सबसे पहले हमने स्क्रू की मदद से मूवेबल जॉ को मूव करवा कर फिर सिलेंडर लेना है जिसका डायमीटर हमने मालूम करना है और इस सिलेंडर को हमने आउटर जॉज में इस तरह फिक्स कर देना है। सिलेंडर रखने के बाद आपने इस स्क्रू की मदद से फिक्स कर देना है इन दोनों जॉज को। अगर आप फिक्स नहीं करेंगे तो आप एग्जैक्ट रीडिंग हासिल नहीं कर सकेंगे। फिक्स करने के बाद आप देखें ये जॉ मूव नहीं कर रहा। तो अब आपने मेन स्केल की रीडिंग मालूम करनी है और Vernier स्केल की रीडिंग नोट डाउन करनी है। मेन स्केल की रीडिंग आपने कैसे मालूम करनी है, आपने देखना है कि Vernier स्केल के ज़ीरो से पहले मेन स्केल की कितनी डिवीज़न आ रही हैं। तो Vernier स्केल के ज़ीरो से पहले मेन डिवीजन, मेन स्केल की कितनी जो है वो डिवीज़न आ रही है। आप देखें कि ये Vernier स्केल का ज़ीरो है और मेन स्केल की ये लाइन थ्री है और थ्री से पहले ये लाइन 2.5 को रिप्रेजेंट कर रही है। सो हमारे पास मेन स्केल रीडिंग यानी कैपिटल एम 2.5 सेंटीमीटर है। अब हमने Vernier स्केल रीडिंग यानी एन स्मॉल एन मालूम करनी है। Vernier स्केल रीडिंग यानी स्मॉल एन मालूम करने के लिए हमें देखना है कि Vernier स्केल की कौन सी डिवीज़न जो है वो हमारे पास मेन स्केल की डिवीज़न से कोइंसाइड कर रही है, आमने सामने है। आप देखें कि फर्स्ट कोइंसाइड नहीं कर रही, लेकिन second division exactly main scale की डिवीज़न के साथ कोइंसाइड कर रही है। सो Vernier स्केल की रीडिंग यानी स्मॉल एन की वैल्यू हमारे पास टू है। Vernier caliper का हमारे पास लीस्ट काउंट 0.01 सेंटीमीटर है। नेगेटिव ज़ीरो एरर हमारे पास फिफ्थ डिवीजन जो थी वो कोइंसाइड कर रही थी, तो हम उसे लीस्ट काउंट से मल्टीप्लाई करेंगे। 0.05 सेंटीमीटर हमारे पास नेगेटिव ज़ीरो एरर आया है। ज़ीरो करेक्शन जब हम करेंगे तो हम ऐड करेंगे फाइनल रिजल्ट में। Main scale reading capital M हमारे पास 2.5 सेंटीमीटर आई और स्मॉल एन हमारे पास टू आई थी।
अब हमने x, अ, जो है वो मालूम करना है। X कैसे मालूम करेंगे? N को मल्टीप्लाई करेंगे लीस्ट काउंट मतलब 0.01 से, तो हमारे पास 0.02 सेंटीमीटर यूनिट आएगा, ठीक है। सो ऑब्जर्व हमारे पास जो रीडिंग आई है ऑब्जर्व, वो हमारे पास कैसे आएगी? हम M को कैपिटल M यानी मेन स्केल रीडिंग को X में ऐड कर देंगे तो हमारे पास आएगा 2.52। अब करेक्शन करनी है हमने, तो नेगेटिव ज़ीरो एरर था तो हम वैल्यू ऐड करेंगे 2.52 प्लस 0.05, तो हमारे पास 2.57 रीडिंग आएगी फाइनल। हमने इसी तरह तीन रीडिंग लेनी है और तीन रीडिंग्स लेने के बाद हमने मीन वैल्यू फाइंड आउट करनी है। और ये मीन वैल्यू हमारे पास किसकी आ रही है? ये मीन वैल्यू हमारे पास आएगी, अ, डायमीटर की। सो जब हम सिलेंडर का मीन डायमीटर फाइंड आउट कर लेंगे तो उसकी मदद से हम रेडियस मालूम करेंगे। रेडियस कैसे मालूम करते हैं? हम 2 से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास रेडियस आ जाएगा 1.285, अ, सेंटीमीटर। इसी तरह हम एरिया, अ, मालूम करेंगे पाई आर स्क्वायर फार्मूले की मदद से। तो हमने वैल्यू सब्सटीट्यूट की तो हमारे पास एरिया सॉलिड सिलेंडर का आया 5.184 सेंटीमीटर स्क्वायर।